तो फ्रेंज वेलकम बाग तो फ्रेंज अभी का वीडियो है मोधी जी का खत आने पर पा मीडिया ने डाले भंगडे ये खत नहीं हमारे लिए एक वार्निंग उचलो देखें वही आमें तो पते नहीं उन्होंने कौन सा खत बेज आ है कौन सा लेटर बेज आ है कोई कमार की हिउसी लग रही है तो फ्रेंज वीडियो शुरू करते और पता करते हैं टेल्स पर वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नहीं हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जलए सै पहले सब्स्राइब के बातन प्र लाइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको आपका स्वागत है दोस्तो प्राइम मिस्टर शिरीन रेंदर मोदीची ने पार्किस्तान डे के मौके पर पार्किस्तान के नाम एक खत लिखा है जिसमें मोदीची ने अपना जवाब साफ तोर पर पार्किस्तान को बता दिया है हलाकि पाकिस्तान प्राइम मिस्टर मोदीची के इस खत पर बहुत खुश नजर आ रहा है और उनका मीडिया भंगरे डाल रहा है पाकिस्तानी मीडिया की खुशी का ठिकाना नहीं है लेकिन साथ ही पाकिस्तानी मीडिया ये भी बता रहा है कि मोदीच सहब ने तो दो टुक अंदाज में पाकिस्तान को नसीह दे डाली है आज की वीडियो में पाकिस्तानी मिडिया ने और क्या कहा So guys, let's start this very interesting video. Thank you very much. अगेशे कि अवाम को ग्रीटिंग्स हैं और पाक्सान की अवाम को मुबारिख बार लेकिन हमें किसी बड़ी खुश्फेमी में नहीं रहना अगेशे कि उन्हें ने ग्रीटिंग्स जरूर दीए लेकर उस खर्ट का मतल अगर आप देखे तो उसमें वो अपने जो दिल की बा में बात किये तो यह बड़ी बड़ी आहाम चीज़ है दोना खुश्फ के ओपर जब मैंने बात की कि हसीना वाजत का खत के पहले वो पाकिस्तान से बात तक नहीं करती थी अब वो ग्रीटिंग्स दे रही हैं निरिंदर मोदी उन्हें कर यह कर यह किस्टमरी है रस्मी खत हैं यह बिलकुल जिसे कहते हैं ट्रिडिशनल रस्मी खत हैं लेकिन इसके बावजूद मैं यह कहूंगा कि खत आया है ढाका से और दिली से बहुत बड़ी पेश्फ़ थे जी महाहूल बदल रहे हैं कि बहुत सारे लोगों ने आज मैं आने से पहले बहुत सारे लोगों से गुजिशता दो बरस में डायर्ट करते हो जो ठीक है लेकिन मतीन सब्सक्राइब यह जो पिछले दिनों यह असलाबाद में जो कांस्वाज थी थी यह उसी का मुझे लगता है यह उसी की एक्स्टेंशन है यह उसके बाद की जुलते हाल है किसकी उसमें बड़े एह मुझ सब्सक्राइब में एक कुरीदी खिताब था अफजी आजम इम्रान खान का और आपी चीफ जरनल कमर्ज अवेड़ पारागारा कि जिसमें उनने वाज़े किया कि हम अमन की ख्वाइश लेकर आगे चलना जाते हैं और चाहते हैं कि माजी की तमाम तर चीजें जो है वो आजम इमरान खान को खत लिखा और कहा कि हम खुछगवार तालुकात की खायश रखते हैं जो कशीदगी और देशगरदी से मुबर्रा बाहनी इत्माद साजी की फिजा में हूँ अब इसके अंदर जाहर है मुदी साब ने वे शरारत रखी है देशगरदी जो है उनका पर स्क्यूरिटी डायलॉग जो है वो भी हुआ और उसमें आर्मी चीफ जैनल कमर जावेद बाजवा को जो खिताब था उसके अंदर दो तिन चीज़ें पड़ी एहमियत की हामिल है एक बात जो उन्होंने कही वो ये थी कि हमें इस हकीकत का इद्राक हो गया है कि जब तक हम पर उन्होंने कहाा कि हम अपने इलाका ही महल को बहतर बनाना चाहते हैं और हम अपने स्दों नके साथ जो हल तलम मामलात हैं उन öncequalिकर और और एक डिम्निफाइड तरीके और पूर मन तरीके से हैं तो हल करना चाहते हैं वीवर्स बड़ी ख़बरे मिल रहीं आज तो नहीं नहीं ख़बरे हैं कि प्रामेस्टर मोदी ने प्रामेस्टर इम्राइश्ट को ख़ट पेजा है तेश मार्च के हौआले से इससे पहले मोदी तबियत के बारे में भी पूछ चुके है जब अम्रांखान से कोविड-19 के वो पेशेंट बने अभी इनको है कोरोना, बट ही इस गुड तो इसको पाकिस्ता में बहुत अच्छे से लिया जा रहा है, गो के प्रामिस्टर अम्रांखान अभी तक मोधी साब के ट्वीट का डेरेक्ट जवाब नी दिया, जो कि मैं परस अच्छे साब की तरफ से भी खात आया है, और उन्होंने डॉक्टर आरफ हमी जो पाकिस्तान के सदर अम को यह खात पेचा है, और यह जो दोनों खात पहुँचे हैं, जारी बाता है, यह तफ्रिख खार्चा के जरीए पाकिस्तान में पहुँचे हैं, जो इंडियान अब यह है कि अन्होंने यह का है कि पाकिस्तान के साथ हम जो है वो एक अच्छा नेवर होने के साथ साथ, हम उनके साथ अच्छे तालुकात चाहते हैं, और आपका जो आपका जो नैशनल डेरस की मबारक बात देते हैं, और अच्छे तालुकात चाहते हैं, और वो जो इंडिय कि लाएना है कि for this an environment of trust devoid of talent and hostility is imperative. I think he is absolutely right on this. Prime Minister Modi हमारा भी तो यह मुतालब है, हम भी तो यह कहते हैं कि ऐसा महौल नी होना चाहिए, जिसमें तैशतगर्दी ना हो, जिसमें दोनों ममालेक एक दूसरे के खिलाफ जो है वो कुछ ऐसे एक्दाम ने करें, दोनों ममालेक अमन के लिए काम करें और एक्जेक्टली, Prime Minister Modi ने जो है वो का है कि इस इंसानियत को मुश्कल वक्त है, और वो जो पाकिस्तान के लोग है, उनको जो COVID-19 है, इस पंडैमिक से डील करने के लिए पैस्मिशिस बेचते हैं, so I think this is wonderful, I personally find it fine. लेकर जो important चीज़ यह है, वो यह है कि एक conference आ रही है, Heart of Asia, 30 March को, जो कि जारी बात है, जिसमें दुशंबे में एक conference हो रही है, जिसमें there is a possibility, कि भारत और पाकिस्तान के वुजराय खार्जा मिलने का अमकान है, so अगर इतनी बल्फ बिगली है, तो अगर यह वुजराय खार्जा मिल जाते हैं, तो यह बहुत बड़ा ब्रेक्त्रू होगा, और इस हमाले से इज़ारी बात है, बाते तो बहुत की जा सकती है, लेकर ज जोदी जी के लेटर में दूम अचा दिया पाकिस्तान में, तो यह लोग तो भंगडा पा रहे हैं, और वो जो थे वो तो कह रहे ते मैं तो मेरे तो नाचने का मन कर रहे है, तो बड़ा खुश हूँ, तो वो कह रहे ते उसके अंदर एक मेसेज भी है, जिसमें वो यह ही क कि उनका पाकिस्तान डेय तो जो होते हैं, वो प्राइम मिनिस्टर्स दूसरी कंट्री के विश करते हैं, तो वही वो कह रहे हैं कि वही नॉर्मल उन्होंने भेजा है, यहां से मोधी जी ने और वहां से बंगलादेश ने भी भेजा है, तो उसमें इतना वो होने की जरूत कराएं, पर मैं हर वार यही कहती हूं, और अभी भी यही कहूंगी, कि पास्ट हस टॉर्ट था लेस्न और हमें उस लेस्न से बहुत केफुली चलना चाहिए, जब तक 100% शूरती नहीं हो, तो मोधी जी बहुत स्मार्ट है, उनको पता है, क्या करना है, क्या नहीं करना, तो तो यह तो आगे टाइम जो है वो बताएगा, पर यह देखके कि एक लेटर आने से वहां पर जो इस तइप से हो रहा है, ताट बढ़ एंग और जिस सरह से बोल रहे हैं कि अभी वहां पर भी पाकिस्तान में भी जो ऑफिशल जो जो अब यह कोशिश कर रहे हैं कि और ऐसे वो देखते हैं हमारे लिए हमारी तरफ उनकी क्या रिलेशिंस होते हैं तो वो सुनके मुझे बढ़ा अमेजिंग लगा था कि अच्छो वाव पहले क्या स्टैन्ट था पहले तो इंडिया में टेर्रिज्ड ए जी इंडिया में मुझे एक वीडियो कि आद तो हमें तो मिल ग पर अभी तो जादा नहीं बोलेंगे दीने दीने टाइम जैसे जैसे पास होगा और क्लारिटी मिलेगी तो अच्छा अच्छी बात है कि इंडिया तो चाहता ही था कि अपने नेबर से लड़ाई ना हो क्योंकि यह तो अब्यूस बात है कि अगर आपके नेबर्स पीस्फुल है तो ट्रेड बढ़ता है नेबर से और अगर आप देखें जाएं देखें कि जेनेटिकली इंडिया और पाकिस्तान ज्यादा सिमिलर हैं कंपेर टू इंडिया और चाइना तो इसलिए भी मोधी जी ने कहा होगा जब उनके मेरे खाब से वापर जेनरल ने कहा था कि पहले बातें भूल जाओ आगे की देखो और आगे का अच्छा करते तो मतलब जो भी ता पॉस्टिफ था तो ये मुझे लगता नहीं है कि इंडिया ने उसके रिस्पॉंस में भेजा है इंडिया ने सिर्भ भेजा है कि आपका पाकिस्तान डे है तो आपको और इंडिया अपने आपको अपने आपको क्लीन कर सकता है जैसे वो कह रहे हैं कि अपने आपको क्लेंस करिए अपने आपको बेटर करिए ट्रस्ट बनाएं तो अच्छा हो सकता है तो अच्छी अच्छी नियूस है इस पॉइंट पर अच्छी बात है कि कि किसी से भी दोस्ती करने अच शुरू हो जाती है मगर उस वक यह था कि पॉलिटिकल लीडर्स एग्री करते थे दोस्ती में मगर जो पाकिस्तान के जनरल से वह एग्री नहीं करते थे आएसाई अभी तो यही था कि यहां पर पॉलिटिशन कहरें हमें करनी चाहिए मगर आएसाई से स्टेटमेंट आ रही ह है कि हमें दोस्ती करनी चाहिए तब हो सकता है एक्चल दोस्ती पॉसिबल होगी तो अच्छा वीडियो था अभी कमेंट सेक्शन में शेयर करना अपने थोट्स चलते मिलेंगे नेक्स वीडियो में बहुत ही जल्द तिल देन टेक केर और बाबाई तो अगर आप मेरे इस पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो में लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए